Hello everyone, welcome to Level Up Learning. My name is Simran Gumber. तो बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे कि मैम हम जुलाई 2021 सेशन के स्टूडेंट हैं, हमें अपना प्रोजेक्ट कैसे कंप्लीट करना है। मैं इसके ऊपर ऑलरेडी चैनल पर वीडियो डाल चुकी हूँ, बट फिर भी कुछ बच्चों को कंफ्यूजन आ रही थी, तो मैं ये न्यू वीडियो लेकर आ गई हूँ जिसमें मैं आपको ऑफिशियल डॉक्यूमेंट से सारी चीज़ें समझाने वाली हूँ। आप देख सकते हो ये न्यू रिवाइज गाइडलाइंस है प्रोजेक्ट वर्क के लिए, diploma in early childhood care and education DEC के लिए ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक। इसका मतलब था कि कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक के टाइम आपका प्रोजेक्ट कैसे बनेगा, लेकिन इसमें क्लियरली मेंशन था कि अगर आपके एरिया में प्री स्कूल्स ओपन हो गए हैं तो आपको कैसे बनाना है, अगर नहीं हुए तो कैसे बनाना है। तो चलो फिर धीरे धीरे सब कुछ समझते हैं। यहाँ पर बहुत क्लियरली मेंशन था जो बच्चे दिसंबर 2021 सेशन में एग्ज़ाम्स देने वाले हैं, जो कि बच्चों के मार्च में एग्ज़ाम हो गए हैं, या फिर जो बच्चे जून 2022 टर्म एंड एग्जामिनेशन देने वाले हैं, ये वो बच्चे हैं जिन्होंने जुलाई 2021 सेशन में एडमिशन लिया था, तो उनके एग्ज़ाम जून 2022 में होंगे, तो उनको अपना प्रोजेक्ट कैसे बनाना है उन बच्चों के लिए ये गाइडलाइंस हैं। ठीक है जी, बिल्कुल डिटेल में समझेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सबसे पहले ना इन्होंने ये बताया था, अगर आप आपको पता है प्रोजेक्ट कैसे बनना है, मैंने चैनल पे बहुत सी वीडियोस डाली हुई हैं। इन्होंने अब ये बता दिया था कि अगर तो आपके, देखो मैं आपको डिटेल में बताती हूँ, अगर तो आपके एरिया में प्री स्कूल ओपन हो गए हैं, जैसे कि अब काफ़ी जगह पर हो गए हैं, तो आपको अपना थर्टी डेज़ का प्रोजेक्ट स्कूल में बनाना है। स्कूल में कैसे बनाना है, पहले पाँच दिन आप टीचर को ऑब्जर्व करोगे, अगले बीस दिन दूसरा चरण होगा जिसमें कि पहले दस दिन एक दिन में एक एक एक्टिविटी, अगले दस दिन एक दिन में दो दो एक्टिविटीज़, तो वो हो जाएंगी थर्टी एक्टिविटीज़ दूसरे चरण की। और तीसरे चरण में पाँच दिन का काम है जिसमें पाँच दिन का करिकुलम बनेगा, पाठ्यचर्या, कि बच्चा मेरे पास इतने बजे आया, इतने बजे ये करवाया, वो करवाया, ये करवाया। फिर आप एक थीम लोगे, लेट सपोज पहले दिन आपने थीम ले ली एनिमल्स, तो आप एनिमल्स के ऊपर तीनों, अगर आप मिनिमम तीन एक्टिविटीज़ करवा रहे हो तो तीन, मैक्सिमम चार करवा रहे हो तो चार, वो एनिमल्स थीम पे करवाओगे ताकि बच्चे का वो एनिमल वाला कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग हो जाए। सामान्य रिपोर्ट लिखोगे कि पूरा दिन ओवरऑल क्या क्या हुआ, और फिर उनकी इंडिविजुअल रिपोर्ट्स लिखोगे। ये सब करने के बाद आप पहला चरण हो गया, दूसरा चरण हो गया, तीसरा चरण हो गया, आप एनेक्सचर्स लगाओगे जो यहाँ पर मेंशन है और मैंने चैनल पे वीडियोस भी डाल रखी हैं। ठीक है जी, अब उसके बाद आपको पाँच पाँच मिनट की वीडियोस बनानी है। अब बच्चे पूछते हैं मैम वीडियो बनाना ज़रूरी है, चलो जी दिखा देते हैं वीडियो बनाना ज़रूरी है कि नहीं। Very important, recording videos of work done during project work and uploading the same. अब ये कह रही हैं ये बहुत ज़रूरी है कि आप जो प्रोजेक्ट बना रहे हो उसकी वीडियोस बनाओ। ठीक है जी, आपने वीडियोस बनाई। अब क्या था, पिछली बार तक हमारा पोर्टल ओपन हो गया था, जिस पोर्टल पे आपने अपना प्रोजेक्ट अपलोड करा था और यूट्यूब वीडियोस के लिंक डाल दिए थे। लेकिन अब इस प्रोजेक्ट के सबमिशन का टाइम आ गया है और अभी तक पोर्टल ओपन नहीं हुआ है। पोर्टल ओपन नहीं हुआ है तो आप अपना प्रोजेक्ट कैसे सबमिट करोगे, देख लो। मैं ना तुम्हें बिल्कुल करेक्ट चीज़ें बताती हूँ, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट से पढ़कर बताती हूँ, ताकि कोई भी दिक्कत ना हो और तुम बिल्कुल सही चीज़ फॉलो करो। अब मैं यहीं पर देख रही हूँ, यहाँ पर ना लिखा हुआ था कि आपको प्रोजेक्ट कहाँ पर भेजना है, ठीक है। अब देखो सबमिशन ऑफ प्रोजेक्ट फाइल, ठीक है। इसके साथ साथ अगर DEC के किसी भी सेशन का कोई भी Solved Assignment चाहिए हो, प्रोजेक्ट चाहिए हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर चाहिए हो, तो आप Level Up Learning का कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और वीडियो पर भी शो हो रहा है, वहाँ से कॉन्टैक्ट करके विद डिफरेंट एक्टिविटीज़ प्रोजेक्ट ले सकते हो। जैसा कि तुम्हें पता है, तुम्हारी सिमरन मैम के बच्चों के हमेशा 80 प्लस मार्क्स आते हैं, क्योंकि मैं उनको एक एक चीज़ समझाती हूँ। तो अगर आप भी चाहते हो आप अपने प्रोजेक्ट में, असाइनमेंट में 80 प्लस मार्क्स लेकर आओ, तो Level Up Learning के कॉन्टैक्ट नंबर से आप प्रोजेक्ट असाइनमेंट खरीद सकते हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स ले सकते हो। मैम प्रोजेक्ट भेजना कहाँ है, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है address, assistant registrar projects, student evaluation division, block three, room number 19, IGNOU, Maidangarhi, New Delhi 110068। क्योंकि पोर्टल अभी तक कोई ओपन नहीं हुआ तो इस एड्रेस पे अपना प्रोजेक्ट भेज दो। प्रोजेक्ट में पहला फ्रंट पेज लगा दिया जिसमें कि आप अपनी सारी की सारी डिटेल्स लिखोगे, आपका नाम, आपका एनरोलमेंट नंबर, आपका स्टडी सेंटर, प्रोजेक्ट का टाइटल, आपका स्टडी सेंटर क्या था, रीजनल सेंटर क्या था, आपका एड्रेस, आपका फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस, सब कुछ। कोई भी फैंसी फ्रंट पेज लगाने की नीड नहीं है कि मैम प्रिंटेड वाला नहीं मिल रहा, कोई नीड नहीं है, हैंड रिटन अपनी सारी डिटेल्स लिख देना। उसके बाद पहला चरण, दूसरा चरण, तीसरा चरण, एनेक्सचर्स, और आपने जो वीडियोस बनाई हैं वो किसी पेन ड्राइव या सीडी में डाल के उसके ऊपर लिख देना कि इसमें मैंने अपने प्रोजेक्ट की वीडियोस डाली हैं, वो स्पीड पोस्ट कर दो। लास्ट डेट का वेट मत करते रहो, लास्ट डेट का वेट करते रहोगे तो टाइम चला जाएगा और तुम्हारा प्रोजेक्ट अगले सेशन पे पहुंच जाएगा। अगले सेशन पे पहुंच जाएगा तो क्या होगा, जब आपको पता है वैकेंसीज बिल्कुल आने वाली है, मैं वैकेंसीज की तैयारी करवा रही हूँ जिससे तुम्हारी गवर्नमेंट जॉब पक्की लगेगी, तो अगर तुम्हारा प्रोजेक्ट चेक नहीं हुआ होगा तो तुम्हारा डिप्लोमा कंप्लीट नहीं हो पाएगा। प्रोजेक्ट को सबमिट करने की लास्ट डेट क्या है, मैं इस वीडियो के नीचे क्या कहते हैं कमेंट में पिन कर दूंगी कि अभी तक ये लास्ट डेट है। क्यों? क्योंकि लास्ट डेट कई बार एक्सटेंड हो जाती है तो तुम ये वीडियो देखते हो तो तुम्हें समझ नहीं आता। तो जो भी लेटेस्ट वाली वो होगी डेट जब आपको सबमिट करना है, मैं उसको पिन कर दूंगी मैसेज को, वो वाला मैसेज देख लेना कमेंट सेक्शन में कि अब लास्ट डेट ये है। तो लास्ट डेट का वेट नहीं करना, प्रोजेक्ट रेडी है तो उसको स्पीड पोस्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आपने प्रोजेक्ट, आप जुलाई सेशन के ही स्टूडेंट हो और आपने अपना प्रोजेक्ट घर वाला बनाया है, कोविड गाइडलाइंस के हिसाब से बनाया है, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जिसमें कि हमने पहले चरण में दो वीडियोस का अवलोकन करा था, वो भी गलत नहीं है, क्योंकि हमारे इस सेशन के बीच में ही लॉकडाउन लगा हुआ था। आपको पता है दिसंबर 2021 और जुलाई 2022 में क्या था, लॉकडाउन लगा हुआ था। तो कुछ बच्चों ने तब प्रोजेक्ट बनाया था, तब प्रोजेक्ट बनाया था तो उन्होंने लॉकडाउन वाला बनाया था, तो इससे उनका प्रोजेक्ट गलत थोड़ी हो जाएगा, उनका प्रोजेक्ट भी सही है। बस जो भी करना, जिससे भी समझदार से पूछ रहे हो उसके उससे सही तरह से समझदारी से पूछना कि जो पर्सन आपको समझा रहा है क्या वो इतना समझदार है कि सही समझा रहा है या नहीं। बाकी आपको DEC से रिलेटेड कोई भी हेल्प चाहिए हो, कोई भी असाइनमेंट चाहिए हो, प्रोजेक्ट चाहिए हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स चाहिए हो, level up learning के कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट करके ले सकते हो। ये सारी की सारी चीज़ें मैंने एक वीडियो में समझा भी रखी हैं और जब आप हमसे सॉल्ड प्रोजेक्ट लोगे तो ये सारी की सारी चीज़ें उसके अंदर फॉलो करके ही मैंने प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, डिफरेंट डिफरेंट सैम्पल्स। ये नहीं कोई एक ही प्रोजेक्ट है, मेरे पास बहुत से प्रोजेक्ट हैं, बहुत से सैम्पल्स हैं, हम सबको अलग अलग सैम्पल्स देते हैं ताकि आपका प्रोजेक्ट कभी भी रिजेक्ट ना हो। और आपको पता ही है आपके सिमरन मैम के स्टूडेंट्स के 80 प्लस मार्क्स आते हैं। अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखना। प्रोजेक्ट की पीडीएफ चाहिए हो, असाइनमेंट की पीडीएफ चाहिए हो, level up learning के कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट करके ले सकते हो। Thank you.